हेलो दोस्तों, welcome back to my channel SS trader. तो अभी देखो मैंने जो लास्ट तीन दिन के जो वीडियो डाले हैं वो आप ठीक से देख लेना। एक में जो दो वीडियो है उस दो वीडियो में मैंने डीप एनालिसिस ऑफ जोन कैसे आपको आइडेंटिफाई करना है। तीसरी जो अभी कल की वीडियो थी वहां पे आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस पे कहाँ पे ट्रेड प्लेस करना है, क्या क्या कंफर्मेशन लेना है वहां पे, वो भी चीजें मैंने बताई हुई है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मार्केट अभी एक बायर्स लेवल पे आ चुका है। मैं थोड़ा सा आपको जूम आउट करके दिखा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो एक बायर्स लेवल था, बायर्स यहाँ से स्टार्ट हुए थे, मार्केट को बहुत ऊपर लेके गए थे। उसी लेवल पे आने के बाद क्या हो रहा है वो भी आपको मैं थोड़ा सा बताना चाहूंगा। यहाँ पे देखो, यहाँ पे आया, रिजेक्शन मिला, बायर्स की एंट्री हुई, लेकिन बायर ज्यादा देर टिक नहीं पाए। यहाँ पे आने के बाद उन्होंने दम तोड़ दिया, राइट। फिर वापस से सेलर्स हावी हुए, फिर जैसे इस जोन में आगे उनको रिजेक्शन मिला, वापस से बायर्स आ गए, मतलब यहाँ पे वापस से सेलर्स एंट्री हो सकती है, ठीक है। लास्ट के सेकंड में हम लोग चाहे तो वापस से ट्रेड प्लेस कर देंगे, क्योंकि देखो मार्केट अभी तक जो सेलर्स का जो जोन बना हुआ था ये वाला, उसको ब्रेक नहीं कर पाया था। तो ये कैंडल ब्रेक करने के लिए पहले उसको एटलीस्ट हायर हाई तो बनाना पड़ेगा ऊपर, है ना, जो कि ये बना नहीं पाया है हायर हाई, ठीक है। चलो तो वही हम लोग देख के जैसे ही लेवल पे आया मैंने सेलर्स के लिए ट्रेड प्लेस कर दिया, ठीक है। चलो अगर ये कैंडल देखो प्रीवियस कैंडल जो ग्रीन बनी है उससे भी बड़ी बनती है तो मैं वापस से सेलर साइड चला जाऊंगा। अगर कमजोर बनती है तो हम लोग वापस से क्या करेंगे, बायर साइड जाएंगे, ठीक है। देखते ही अच्छी खासी कैंडल बनी है तो वापस से आगे का ट्रेड भी हम लोग ट्रेड प्लेस कर देते हैं। ओके देखो स्टार्टिंग में मैंने ट्रेड प्लेस कर दिया, मार्जिन सेफ्टी मिलेगी तो और, और दो ट्रेड हम लोग यहाँ पे प्लेस कर देंगे, ठीक है। थोड़ा ऊपर मार्जिन सेफ्टी दे रहा है, वेट करेंगे थोड़ा सा लास्ट सेकेंड तक, ठीक है। चलो यहाँ पे मैं दो ट्रेड वापस ले रहा हूँ, क्योंकि शायद से नीचे का अगर चला भी गया तो ऊपर के दो ट्रेड रिकवर कर लेंगे वो चीज़, ओके। क्योंकि मैं बहुत श्योर हूँ यहाँ एक रिजेक्शन देखने को मिलेगा, क्यों मिलेगा वो मैं एक्सप्लेन कर दूंगा ये ट्रेड जीत जाने के बाद, ओके। ये वेट करते हैं हम लोग। देखो अगर आपको free group में भी ऐड होना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, वो उस लिंक के थ्रू आप मेरे free group में आ सकते हो, जहाँ पे ऐसे ही वीडियोस में डालता रहता हूँ और वहाँ पे बहुत सारी हिस्ट्री में जाके भी आपको चीज़ें मिलेगी इसकी, जिससे आप लर्न कर सकते हो, ओके। तो ठीक है, मैंने जैसे कहा था यहाँ पे देखो एक रेड कैंडल का ही फॉर्मेशन हो रहा है, तो लास्ट के कुछ फ्यू सेकंड्स बचे हुए, देखते हैं यहाँ पे क्या होता है, ठीक है। चलो ये हमारा ट्रेड विन हो गया। क्यों, इसका रीजन मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहूंगा। पहली बात तो ये एक ट्रेड हमने जो यहाँ पे लिया था, ये एक सेलर जोन था, है ना, यहाँ से सेलर्स की अच्छी खासी एंट्री हो गई थी। तो जैसे ही मार्केट वहां पे गया तो मैंने यहाँ पे सेलर्स के लिए ट्रेड, लेकिन ये जो सेलर कैंडल बनी है इसने क्या किया, पिछले वाली कैंडल को एनगल्फ कर दिया, मतलब इसने अभी भी दिखाया कि I am still in power, मैं अभी भी पावर में हूँ। तो ऑब्वियसली मार्केट थोड़ा ऊपर आ गया, मैंने फिर डाउनलोड के लिए ट्रेड प्लेस कर दिया, ओके। तो जब भी, भी आपको जो विनिंग साइड होती है उसी साइड में आपको ट्रेड लेना है। विनिंग साइड मतलब ट्रेंड कौन सा है देखो, सेलर्स का ही है, मतलब ये हम उसी डायरेक्शन में ट्रेड ले रहे हैं, मतलब जिस तरह फ्लो है मार्केट का उसी डायरेक्शन में हम लोग ट्रेड प्लेस कर रहे हैं। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखो बॉडी तो आई है, लेकिन अब ये कैसी फॉर्म होती है वो देखेंगे। देखो बायर्स के दो लेवल है, लेकिन सेलर्स यहाँ पे आ चुके, मतलब एक रिजेक्शन देखने को मिल सकता है यहाँ पे। ये थोड़ा फिफ्टी फिफ्टी चांस वाला ट्रेड हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे देखो सेलर्स भी है, नीचे बायर्स भी अवेलेबल है, तो मार्केट अभी यहाँ पे डोजी फॉर्मेशन या कुछ भी कर सकता है। तो विथ मार्जिनल सेफ्टी अगर मिलेगा तो और एक ट्रेड प्लेस कर देंगे यहाँ पे। Okay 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 with marginal safety, ठीक है चलो यहाँ पे मिल गए, तो मैंने और दो ट्रेड प्लेस कर दिया वहाँ पे, क्योंकि नीचे का थोड़ा सा मुझे डाउट है, क्योंकि देखो ये जो कैंडल जो ये, ये कैंडल जो रेड कैंडल जो बनी है ना, उसने नीचे से बहुत बड़ा प्रेशर महसूस किया है, लेकिन सेलर्स कैंडल देखो बायर जोन के अंदर अपीयरेंस उसका आ गया, अभी तक अपीयरेंस सेलर्स कैंडल का आया नहीं था, अभी आ गया, इस वजह से यहाँ पे एक रिजेक्शन मिल सकता है। तो वो देख के मैंने देखो रिजेक्शन पे ट्रेड लिया है, लेकिन ये नीचे वाला ट्रेड नहीं पता मुझे। ठीक है, देखते हैं यहाँ पे देखो जो मार्जिनल सेफ्टी वाले ट्रेड है वो हमारे अभी तो विन चल रहे हैं। ओके, सारे विन हो गए। ओके देखो एक रिजेक्शन मिल गया, राइट। तो ये क्यों ट्रेड लिए थे वो मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखो मैंने क्या कहा था कि ये एक बाय, बायर जोन था, राइट, ये बायर जोन था, है ना, और कैंडल का प्रेजेंस मतलब क्या बॉडी से प्रेजेंस सेलर्स का आ चुका था, दिख रहा है आपको, है ना। सिर्फ यहाँ पे मेरे को कंफ्यूजन क्यों था, को प्रेशर भी मिल रहा था थोड़ा सा, मतलब बायर का प्रेशर उसको महसूस हो रहा था, बड़ी वीक बनी थी, लेकिन उसका बॉडी से प्रेजेंस आ गया देखो, है ना। तो इस वजह से मैंने क्या कहा कि यहाँ पे एक रिजेक्शन मिल सकता है। जब भी कोई एक जोन हो, मतलब सपोर्ट का या फिर रेजिस्टेंस का, उसके अंदर बॉडी से कोई कैंडल आ जाती है तो वहाँ पे नेक्स्ट कैंडल में आपको रिजेक्शन देखने को मिल सकता है, लेकिन वहाँ पे आपको मार्जिन सेफ्टी उसने देनी चाहिए। अगर दे रहा है तो आप वहाँ, वहाँ पे ट्रेड ले सकते हो, भले यहाँ पे ग्रीन बनी लेकिन हमारा ट्रेड जो डाउनवर्ड साइड का था वो विन हो गया। ओके, तो ठीक है चलो अभी देखते हैं वापस से। देखो बॉडी ने वापस से प्रेजेंस अपना दिखाया और बहुत अच्छी खासी बॉडी बन रही है। ओके ठीक है, तो हमें सेलर साइड ही जाना है क्योंकि ट्रेंड भी डाउनवर्ड ही है। थोड़ा मार्केट का वेट करेंगे, ऊपर आएगा तो वापस से ट्रेड लूँगा मैं। देखो मैं ईच एंड एवरी कैंडल को आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, किस तरह से आपको ट्रेड में लेते जा रहा हूँ, किस तरह से मैं चीजें बता रहा हूँ। तो ठीक है, देखते हैं यहाँ पे अगर मौका मिलेगा तो और ट्रेड ले लेंगे।
यहाँ पे जाना चाहता हूँ सेलर्स के लिए, बट लेकिन देखो दो बार ऐसा हुआ है कि उसको प्रेशर महसूस हुआ है, राइट, प्रेशर महसूस हुआ है, कैंडल बड़ी बन रही, इसकी प्रीवियस कैंडल से बड़ी बन रही है, मतलब यहाँ पे एक रिजेक्शन मिल सकता है। लेकिन ये जो जोन है ना, ये थोड़ा सा क्या बोलते हैं उसको कि थोड़ा सा यहाँ पे बायर्स भी अवेलेबल है, हमें पता है, और सेलर्स भी है, तो इस वजह से यहाँ पे मैंने देखो ट्रेड नहीं लिया। मैंने यहाँ पे क्यों ट्रेड लिया, क्योंकि ये फर्स्ट कैंडल थी जिसने अपना प्रेजेंस दिखाया, और उसके बाद देखो बायर्स का वजूद है यहाँ पे, मतलब यहाँ इस जोन के अंदर बायर्स है, ये इसने दिखा दिया था, राइट। फिर सेलर्स आए जिन्होंने दिखाया कि नहीं थोड़े ज्यादा है अवेलेबल, तो इसको रिजेक्शन मिलेगा। देखो लेकिन एंट्री की वजह से आपका लॉस भी हो सकता था, इसलिए मैंने यहाँ पे नहीं लिया। लेकिन देखो उसकी क्लोजिंग डाउनवर्ड ही हुई है, मतलब मार्केट अगर ऊपर जाएगा तो मैं डेफिनेटली डाउनवर्ड जाऊंगा। उसका रीजन भी मैं आपको बता दूंगा क्यों, क्योंकि देखो यहाँ पे उसकी बॉडी अच्छी खासी बनी है, बायर्स ने सिर्फ हाजिरी लगाई थी यहाँ पे, लेकिन क्लियर कट बायर्स यहाँ पे नहीं आए थे, ओके। तो सेलर्स आए, लेकिन फिर भी देखो बायर्स ने अच्छी खासी यहाँ पे अपना अपीयरेंस दिखाया, लेकिन यहाँ पे उसका जो क्लोजिंग हुई है वो ऊपर जाके देखो एक लेवल के नीचे ही क्लोजिंग हुई है, तो वापस से सेलर्स आ सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे को चांस नहीं मिल रहा है, वरना मैं इस सेलर साइड चला जाता। ठीक है, अगर आपको मार्जिनल सेफ्टी नहीं मिल रही है तो आप रुक जाइए, विदाउट मार्जिनल सेफ्टी ट्रेड ना लीजिए। देखो विदाउट मार्जिनल सेफ्टी नहीं मिली तो हमने ट्रेड नहीं लिया, लेकिन यहाँ पर एक रिजेक्शन जरूर देखने को मिल सकता है, या फिर रेड कैंडल भी देखने को मिल सकती है। ठीक है, एक डोजी फॉर्मेशन हुआ है, मतलब यहाँ पे पूरी तरह से मार्केट न्यूट्रल हो गया। देखो यार यहाँ पे किसी का भी जोर नहीं है, पूरी तरह से न्यूट्रल हो चुका है। तो ये कैंडल देखेंगे अभी, और एक कैंडल देखना पड़ेगा। अगर ये कैंडल कुछ बनती ना तो मैं डिसाइड करता किधर जाना, लेकिन ये पूरी तरह से न्यूट्रल कैंडल बनी है, तो यहाँ पे हमें वेट करना पड़ेगा। ओके, लास्ट का ट्रेड ले लूंगा और ये वीडियो रैप कर दूंगा। तो जो लोग अभी तक देख रहे हैं और जो नए लोग हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और लाइक शेयर भी कीजिए। और दूसरी बात, अगर कोई भी क्यूरीज रहेगी तो मैं आ, मेरे को telegram पे आप टेक्स्ट करके पूछ सकते हो। तो telegram आईडी मेरी ये है, इस इस पे आप मेरे को telegram पे इस आईडी पे टेक्स्ट कर सकते हो। मुझे कोई भी क्यूरीज रिलेटेड इस वीडियो के रहेगी तो मेरे को आप पूछ सकते हो, जो समझ में नहीं आया होगा। ओके, तो यहाँ पे देखो न्यूट्रल है, न्यूट्रल के बाद देखो बायर्स का ही जोर दिख रहा है, लेकिन बायर्स भी कैसे, वीकर बायर्स, एकदम वीकर, राइट। तो हमें अभी भी डाउनवर्ड तरफ ही ट्रेड प्लेस करना पड़ेगा क्योंकि बायर्स में उतना जोर है ही नहीं। फिलहाल देखो डायरेक्टली कैंडल नीचे चली गई है, मुझे डाउनवर्ड ही तरफ लेना था, लेकिन मार्केट इतने जल्दी भाग गया कि वहाँ पे ट्रेड ही प्लेस कर नहीं पाया। ठीक है चलो, ठीक है, यहाँ पे मैं एक रिजेक्शन पे चला जाऊंगा फिर लास्ट सेकंड में।
ओके तो यार ठीक है, चलो नेक्स्ट candle में ट्रेड लेते हैं। यहाँ पे मैं रिजेक्शन के लिए जाना चाहता था, लेकिन ये थोड़ा सा बीच में टूल्स आ गए तो मेरा ट्रेड नहीं प्लेस हुआ। क्यों जाना चाहता था? क्योंकि देखो यहाँ पे अभी भी थोड़ा सा बायर्स का वजूद दिखा रहा है, मतलब एटलीस्ट एक छोटा रिजेक्शन इस candle में देखने को मिलना चाहिए। ओके ठीक है, चलो ठीक है, इसका रिजेक्शन देखो, देखो मिला इसको रिजेक्शन क्योंकि यहाँ पे बायर्स का वजूद था। ठीक है चलो दोस्तों, तो अभी मैं ट्रेड नहीं लूंगा, यहाँ पे ही रुक जाऊंगा। तो ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Bye bye, take care.